तो कहते हैं कि माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं अगर उनकी विशेष पूजा धनतेरस के मौके पे की जाए। तो आप हमें धनतेरस का क्या महत्व है और क्या कुछ करना चाहिए इस खास मौके पर?
बिल्कुल। देखिए, अगर हम धनतेरस की बात करें तो इसका वास्तविक नाम है धन त्रयोदशी। कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी पर यह पर्व मनाया जाता है और इस पर्व का, इस त्रयोदशी का संबंध धन से है, इसलिए इसको धनतेरस कहते हैं। कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को मनाते हैं। माना जाता है कि इसी दिन समुद्र मंथन के दौरान अमृत का कलश लेकर के धन्वंतरी प्रकट हुए थे। धन्वंतरी कौन है? धन्वंतरी देवताओं के वैद्य हैं। धनतेरस के दिन एक तो पूजा होती है भगवान धन्वंतरी की, और स्वास्थ्य की रक्षा के लिए, लंबी आयु के लिए, आरोग्य के लिए पूजा होती है इस दिन धन्वंतरी की, और दूसरी पूजा होती है कुबेर देवता की। दोनों की पूजा इस दिन की जाती है। इस दिन लोग मूल्यवान धातुएँ खरीदते हैं, नए बर्तन खरीदते हैं, आभूषण खरीदते हैं, इनका क्रय करते हैं। धन्वंतरी भगवान हाथ में कलश लेकर के प्रकट हुए थे, इसलिए ज्यादातर लोग इस दिन बर्तन खरीदना प्रेफर करते हैं और वो कलश सोने का था, इसलिए आभूषणों का भी क्रय करते हैं। जो बर्तन, आभूषण, मूर्तियाँ इस दिन खरीदी जाती हैं धनतेरस के दिन, उसी से दीपावली की मुख्य पूजा की जाती है। तो मुख्यतः धनतेरस पर दो देवताओं की पूजा होती है। एक होती है भगवान कुबेर की धन की प्राप्ति के लिए, और एक पूजा होती है भगवान धन्वंतरी की स्वास्थ्य की रक्षा के लिए। और कलश इस दिन सोने का चूँकि लेकर के भगवान धन्वंतरी प्रकट हुए थे, इसलिए इस दिन बर्तन खरीदना, मूल्यवान धातु खरीदना और सोना खरीदना ज्यादा शुभ माना जाता है।
तो भगवान धन्वंतरी को देवताओं का वैद्य भी पंडित जी कहा जाता है और उनकी पूजा से आज के दिन बहुत लाभ होता है।
बिल्कुल।
धनतेरस के दिन क्या करें और किन खास बातों का ख्याल रखें, आइए वो भी जानते हैं।
बिल्कुल, धनतेरस का जो पर्व है वहीं से दीपावली के पर्वों की शुरुआत होती है, सीरीज की शुरुआत हो जाती है। दीपावली के पर्व एक एक करके धनतेरस से शुरू हो जाते हैं। क्या करना चाहिए? देखिए, सारी जो घर की साफ सफाई के आपके कार्यक्रम हैं, जो घर की साफ सफाई आपको करनी है, वो कोशिश करें कि धनतेरस के शुरू होने के पहले, यानी धनतेरस के शाम के पहले निपटा दें। धनतेरस के दिन तक सफाई जारी मत रखें। ज्यादातर लोग धनतेरस पर केवल कुबेर की पूजा करते हैं, तो केवल कुबेर की पूजा ना करें, धन्वंतरी देवता की पूजा भी करें।
अगर आपको इस दिन धातुओं का क्रय करना है, मेटल खरीदना है, तो सोना, पीतल, चांदी या स्टील खरीदना आपके लिए अच्छा होगा। धनतेरस के दिन ही दीपावली के पूजा के लिए चीजें खरीदी जाती हैं, जैसे भगवान गणेश लक्ष्मी की मूर्तियाँ खरीदी जाती हैं, सारी पूजन सामग्री खरीदी जाती है, दीपक खरीदे जाते हैं, घर को सजाने की चीजें खरीदी जाती हैं। ये तमाम चीजें धनतेरस के दिन आप खरीद सकते हैं। धनतेरस के दिन लोहा खरीदने से जहाँ तक संभव हो बचना चाहिए। और एक सबसे महत्वपूर्ण बात जो धनतेरस की है, आप खूब खरीदारी करें, खूब मार्केटिंग करें, खूब शॉपिंग करें, लेकिन धनतेरस के दिन थोड़ा बहुत दान जरूर करना चाहिए। और अगर ये दान आप निर्धनों में करें, गरीबों में करें, तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। यानी धनतेरस के दिन आप खरीदारी जरूर करेंगे और खरीदारी के साथ-साथ धनतेरस के दिन दान भी अवश्य करेंगे।
कई बार ऐसा भी होता है कि लोग खरीदना बहुत कुछ चाहते हैं लेकिन बजट की वजह से कई बार खुद को रोक लेते हैं।
बिल्कुल।
ये एक बहुत अहम सवाल मैं आपसे पूछने जा रही हूँ क्योंकि लोगों के मन में आता है ये कि क्या कुछ खरीदा जाए जिसकी जिस जिससे त्योहार भी आप अच्छे से मना लें लेकिन आपकी जेब पर बहुत फर्क ना पड़े।
बिल्कुल। अब धनतेरस पर ऐसा क्या है जो जरूर खरीदा जाए और जिसको खरीदने से पर्व आपके लिए शुभ हो जाए? देखिए, धन्वंतरी भगवान हाथ में अमृत का कलश लेकर के प्रकट हुए थे, यानी जिसमें वाटर स्टोर किया जा सके। धातु का कोई बर्तन आप जरूर खरीदिएगा, और अगर पानी का बर्तन हो, जग हो, लोटा हो, गिलास हो, तो बहुत अच्छा होगा। गणेश लक्ष्मी की मूर्तियाँ भी धनतेरस पर खरीदिएगा, जिनकी पूजा आप दीपावली पर करेंगे, और दोनों मूर्तियाँ अलग-अलग होनी चाहिए, ज्वाइंट नहीं होनी चाहिए। खील बताशे और मिट्टी के दीपक भी खरीदे जाएँगे। एक बड़ा सा दीपक भी जरूर खरीदिएगा, जिस बड़े दीपक में घी भर के आप दीपावली की रात भर इस दीपक को जलाएँगे। आप चाहें तो धनतेरस पर अंकों का बना हुआ कोई यंत्र भी खरीद सकते हैं। धन के बड़े सारे यंत्र आते हैं, श्री यंत्र है, महालक्ष्मी यंत्र है, कुबेर यंत्र है, लेकिन आप नंबर वाले यंत्र अगर खरीदना चाहें तो आप खरीद सकते हैं। और जो नंबर वाले अंक वाले यंत्र आप खरीदेंगे, इसकी पूजा आप धनतेरस के दिन कर सकते हैं। बाकी जो आप दीपक ले आएँगे, मूर्तियाँ ले आएँगे, जो चीजें बर्तन लाएँगे, नई नई चीजें ले आएँगे, ये सब ला करके तुरंत प्रयोग मत करिएगा। पहले इन चीजों को ला करके पूजा स्थान पे रखिएगा। दीपावली के दिन इन वस्तुओं की पूजा होगी और दीपावली के अगले दिन से इन वस्तुओं का इस्तेमाल करना आप शुरू करेंगे।
और क्योंकि Dhanteras एक बहुत शुभ त्योहार माना जाता है तो यकीनन जब ये आता है ये दिन तो इसका कुछ ना कुछ असर आपकी राशियों पर भी पड़ता है।
बिल्कुल।
अब पंडित जी, अगर आप हमें ये बता सकें कि राशि अनुसार धनतेरस पर क्या हम खरीद सकते हैं।
बिल्कुल मलिका, बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जिनको खरीदने से आप धनतेरस को बहुत शुभ बना सकते हैं, अपनी किस्मत को चमका सकते हैं, क्योंकि आपके किस्मत के साथ जुड़ा हुआ है ये पर्व। अगर भाग्य बहुत अच्छा नहीं होगा तो आप खरीदारी कर ही नहीं पाएंगे। इसलिए भाग्य को कैसे चमकाएं, धनतेरस पर क्या खरीदें अपनी राशि के अनुसार और उससे क्या फायदा होगा आपको, आइए बताते हैं। देखिए, मेष राशि की अगर बात करें तो मेष राशि वाले धनतेरस पर सोने की कोई चीज या पीतल की कोई चीज खरीदें। सोने का आभूषण खरीद लें, पीतल का लोटा खरीद लें, पीतल का दीपक खरीद लें, पीतल का बर्तन खरीद लें। अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे आपके स्वास्थ्य में सुधार होगा, आपकी सेहत की समस्याएं दूर हो जाएंगी। वृषभ राशि की बात करें, वृषभ राशि के लोगों को धनतेरस पर वाहन खरीदना चाहिए, अलमारी खरीदनी चाहिए या इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के सामान खरीदने चाहिए। अब अगर वाहन खरीदना महंगा है, अलमारी नहीं खरीद सकते, तो इलेक्ट्रॉनिक्स की कोई भी चीज, बिजली के बल्ब भी खरीद लीजिएगा। इलेक्ट्रॉनिक्स की कोई भी चीज आप खरीद के ले आइएगा। ऐसा अगर आप धनतेरस पर करते हैं तो इससे आपका भाग्य आपका साथ जरूर देगा। मिथुन राशि, कांसे के बर्तन, ब्रॉन्ज के बर्तन, ब्रॉन्ज की थालियां आती हैं, लोटे आते हैं, हंडिया आती हैं, या ब्रॉन्ज की कोई मूर्ति, देवी देवता की मूर्ति हो, शिव जी की मूर्ति हो, हनुमान जी की मूर्ति हो, कांसे के बर्तन या कांसे की कोई मूर्ति मिथुन वालों को खरीदनी चाहिए। ऐसा करने से इनकी निर्णय की क्षमता अच्छी हो जाएगी। जो डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी है आपकी, आप सही समय पे साल भर सही निर्णय लेंगे और आपको सफलता मिलती जाएगी। कर्क राशि की बात करें, कर्क राशि वालों के लिए भी पीतल या सोने की चीज खरीदना अच्छा होगा। पीतल की थाली, पीतल का लोटा, पीतल का दीपक आप खरीद लें, या सोने के आभूषण अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो खरीद लें। और जैसा मैंने पहले बताया कि तुरंत इस्तेमाल नहीं करना है, इनको ला करके पूजा स्थान पे रखिएगा। इन वस्तुओं की पूजा होगी दीपावली की रात को, और दीपावली के अगले दिन से आप इनका प्रयोग करना शुरू करेंगे। तो अगर कर्क राशि के लोग पीतल या सोने की कोई चीज खरीदते हैं इस बार धनतेरस पर, तो इनकी जो भावनात्मक समस्याएं हैं, इनकी जो इमोशनल प्रॉब्लम्स है, उन समस्याओं में सुधार निश्चित रूप से हो पाएगा। सिंह राशि की बात करें, सिंह राशि के लोग तांबे का बर्तन खरीदें, तांबे का पात्र। और तांबे का बर्तन अगर पानी का बर्तन हो, यानी तांबे का लोटा हो, तांबे का जग हो या तांबे का गिलास हो, तो ये इनके लिए बहुत ज्यादा उत्तम होगा। अगर सिंह राशि के लोग तांबे का बर्तन खरीदते हैं, खासतौर से तांबे का पानी का बर्तन खरीदते हैं, तो ऐसा करने से आने वाले समय में इनका स्वास्थ्य अच्छा बना रहेगा, सेहत की मुश्किलें इनको बिल्कुल भी आने वाले समय में परेशान नहीं करेंगी। कन्या राशि, कन्या राशि के जो लोग हैं उनके लिए इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स की चीजें खरीदना अच्छा होगा। आप मोबाइल खरीद लें, आप रेफ्रिजरेटर खरीद लें, आप टेलीविजन खरीद लें या बिजली का बल्ब ही खरीद लें। अगर आप ये खरीदते हैं इस बार के Dhanteras पर, तो आपकी धन संबंधी समस्या दूर होगी। अगले एक साल में आप देखेंगे कि पैसे रुपए की कोई भी बाधा आपको परेशान नहीं करेगी। तो कन्या राशि के लोग इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स की चीजें खरीदें तो इनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तुला राशि, कांसे की देवी देवता की प्रतिमा खरीदिएगा, ब्रॉन्ज की बनी हुई मूर्ति। ये मूर्ति किसी देवी देवता की हो तो बहुत अच्छा होगा, भगवान शिव की हो, हनुमान जी की हो, भगवान गणेश की हो, कोई ऐसी मूर्ति आप खरीद करके जरूर ले आइएगा इस Dhanteras पर। ऐसा करने से आपके रुके हुए काम पूरे होंगे। तुला वाले कुछ दिनों से देख रहे हों कि उनके काम रुक रहे हैं, इस Dhanteras पर यह छोटी सी खरीदारी करने से आपके रुके हुए काम पूरे होने लगेंगे और आपको लगातार सफलता मिलती चली जाएगी।
तो पंडित जी आपको बता रहे हैं राशियों के अनुसार Dhanteras के मौके पर आपके लिए किस तरह की खरीदारी करना शुभ रहेगा। और अब हम बात करते हैं वृश्चिक राशि की।
जी, तो हमने आपको तुला राशि तक बता दिया। अब बात करते हैं कि वृश्चिक राशि के लोग क्या खरीदेंगे। वृश्चिक राशि के लोग चांदी का सिक्का खरीद लें या चांदी का बर्तन, चांदी की गिलास, चांदी की कटोरी, चांदी का चम्मच, ये खरीदना इनके लिए अच्छा होगा। और अगर वृश्चिक राशि के लोग चांदी की कोई वस्तु खरीदते हैं तो इससे इनके कर्ज की स्थिति में और धन की प्राप्ति में सुधार होगा, कर्जा चुकेगा, धन का आगमन आसानी से हो सकेगा। धनु राशि, धनु राशि की अगर बात करें तो आप तांबे का एक दीपक खरीद लीजिएगा।
कॉपर का बना हुआ एक दीपक या तांबे का कोई बर्तन, तांबे का लोटा, तांबे का गिलास वगैरह खरीद लीजिएगा, आपके लिए बहुत अच्छा होगा। करियर में आपके बड़ी सारी रुकावटें रही हैं शनि की साढ़े साती की वजह से, वो करियर की तमाम रुकावटें आपकी निश्चित रूप से दूर हो जाएंगी। तांबे का दीपक या तांबे का बर्तन खरीद करके ले आइएगा, निश्चित रूप से करियर में आपको फायदा होगा। मकर राशि, कांसे की मूर्ति या कांसे का बर्तन, कांसे की हांडी थाली भी आती है और उसमें भोजन करना बड़ा स्वास्थ्यकारी माना जाता है, तो ब्रॉन्ज का कोई भी बर्तन आप ले आएं या ब्रॉन्ज की बनी हुई मूर्ति ले आएं, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
जी।
अगर आप ऐसा करते हैं तो ऐसा करने से आपके जीवन का संघर्ष निश्चित रूप से कम होगा, जीवन बेहतर रास्ते पे चलता रहेगा।